Hola amigos, ¿cómo estáis? I hope आप सब ठीक होंगे। तो I am back with my chapter number thirty six, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये present tence की एक और वर्ब मैं लेके आ रही हूँ, ठीक है। प्रेतेरितो पेरफेक्तो कॉम्पुएस्तो। एक्चुअली में जो इसका मीनिंग है, ठीक है, वो मैं आगे आपको समझाऊंगी, बट मैं एक बात आप सबसे ज़रूर कहना चाहती हूँ कि जब भी हम कोई वर्ब पढ़ते हैं, ठीक है, उसका एग्जैक्ट जो नाम होता है वो कई बार थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने क्योंकि कई बुक्स में पढ़ा है, कई सारी बुक्स में देखा है मैंने कि कहीं कुछ नाम लिखा है, कहीं कुछ नाम लिखा है। मैं आपको इसका एग्जैक्ट मीनिंग समझाऊंगी, इसका एग्जैक्ट टेंस समझाऊंगी कि ये कहाँ बोला जाता है, क्यों बोला जाता है, ठीक है। बिल्कुल नाम पे फोकस मत करिए, मैं नाम कभी भी गलत नहीं लिखूंगी, ठीक है। बट किसी जगह पे लाइक like मैंने जो अपने स्टूडेंट्स को बताया उनको प्रेतेरितो परफेक्तो पता है, because short form में मैंने समझाया, ठीक है। कॉम्पुएस्तो साथ में लगता है, ठीक है, बट मैं इसको आपका आपको इसका एग्जैक्ट मीनिंग बताऊंगी कि ये कहाँ यूज़ होता है, ठीक है। तो मीनिंग से आप याद रखिए, कभी भी इतने ज़्यादा डीप नाम में, क्योंकि हमें इतने ज़्यादा नाम नहीं याद रह सकते। मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरे साथ स्टूडेंट्स तो जुड़े ही हैं, बट कुछ ऐसे भी लोग जुड़े हैं जिनको पढ़े हुए बहुत साल हो गए हैं, ठीक है। तो मैं इन नामों पे फोकस ना करके मैं उन्हें एक ईजी वे समझाती हूँ, ठीक है। तो वो ईजी वे क्या है वो हम देखते हैं। मैंने इस वर्ब का नाम रखा है जस्ट फिनिश, ठीक है। तो जब भी मैं अपने स्टूडेंट्स को कहती हूँ, क्योंकि कुछ लेडीज़ आती हैं जो कि काम करना चाहती हैं, राइट, तो उन्हें सीखनी अच्छी तरह से है, बट ऑब्वियसली इतने बड़े बड़े नाम अब उन्हें पढ़े हुए इतने साल हो गए हैं तो वो नहीं याद रख पाती हैं। तो मैंने इसमें एक शॉर्ट फॉर्म दिया है जिसे हम कहते हैं जस्ट फिनिश, ठीक है। तो जब कोई काम हम जस्ट फिनिश करके हटे होते हैं, ठीक है, ना तो वो कंटिन्यू हो रहा होता है और ना ही हम वो रूटीन वाइज करते हैं, मतलब कि रोज़ की तरह, लाइक मैं रोज़ इतने बजे उठती हूँ, ठीक है, ये मेरा रूटीन हो गया, ना तो हम उस हिसाब से करते हैं और ना ही इस वर्ब को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। जैसे कि मैं आपको ये वीडियो ये जो सिखा रही हूँ, ठीक है, आप मेरी वीडियो सुन रहे हैं, ये कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है। बट जस्ट फिनिश होता है, लाइक मैंने एक ग्लास दूध का अभी पिया, जस्ट फिनिश, मैंने फिनिश कर दिया, ठीक है, उस चीज़ को मैं कंटिन्यू नहीं कर रही हूँ, तो ये वर्ब होगी वहाँ पे यूज़, जस्ट फिनिश, ठीक है। तो क्या है ये वर्ब, इसको ध्यान से समझते हैं, ठीक है। वर्ब तो आएगी बट इसके आगे बेरबो आबेर, जो कि मैंने कहा कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है आपके लिए, धीरे धीरे समझ में आएगी, ठीक है। उसका एक हम टेंस लगाएंगे, ठीक है, ए आस आ, एमोस आबेइस आन, और इसके आगे लगाएंगे हम जो अपनी वर्ब लिखनी है, ठीक है। बट वो वर्ब भी इतनी सिंपल तरीके से नहीं लगेगी, ठीक है। हर वर्ब का एक पैटर्न होता है।
देखते हैं क्या है वो पैटर्न। उसके पहले हम समझेंगे कि हर वर्ब के आगे यही चीज़ लगेगी, ठीक है। ए आस आ, एमोस, आबेस, आन, मतलब ए मतलब यो के लिए, yo he, tú has, él o ella ha, nosotros hemos, vosotros habéis y ellos, ellas han, ठीक है। ओके, ये चीज़ तो हमें याद रखनी है इस वर्ब में, प्रेतेरितो परफेक्तो कंपुएस्तो, ठीक है, जस्ट फिनिश जिसे हम कहते हैं, ठीक है। अब वर्ब को हम किस तरह से कन्वर्ट करेंगे अपने प्रेतेरितो परफेक्तो, मतलब अपने जस्ट फिनिश को, वर्ब को अप्लाई करने के लिए हम वर्ब को किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। अब ये यहाँ पे जिसे मैं कहती हूँ न्यूट्रल फॉर्म, ठीक है, जो जिसे हम कहते हैं सिन कॉन्जुगासियोन, ये बाहर आ गई, ठीक है। इसका आ जाएगा जैसे कि ये आ एर्रे पे ख़त्म हो रही है, ये ई एर्रे पे और ये ए एर्रे पे, ठीक है, ए आर, आई आर और ई आर, ठीक है, इन सब पे ख़त्म हो रही है, तो इसका आ जाएगा आदो, ठीक है, ए आर हटा के आदो, आदो, आई आर पे ख़त्म हो रही है तो ईदो, आई आर पे ख़त्म हो रही है ईदो, और ई आर पे ख़त्म होने वाली भी ईदो, ठीक है। मतलब कि ए आर पे ख़त्म होने वाली के एंड में आएगा आदो, आई आर के एंड में ख़त्म होने वाली पे आएगा ईदो, और ई आर ई आर के एंड में ख़त्म होने वाली पे भी आएगा ईदो, मतलब आदो और ईदो आएगा, ठीक है। सिर्फ हमें लास्ट के दो अक्षर चेंज करने हैं और ईदो लगाना है। जैसे कि ये बार, ये बार मीन्स कुछ कैरी करना, कुछ लेके जाना, ठीक है। ये बार का आएगा ये बादो, सेर्रार का आएगा मतलब कुछ बंद करना, सेर्रार का आएगा सेर्रादो। <clears throat> सॉरी मेरी आवाज़ थोड़ी गला बैठा हुआ है। सेर्रार का आएगा सेर्रादो। <clears throat> देसीदीर मतलब डिसाइड करना, देसीदीर का आएगा देसीदीदो। पेदीर का आएगा पेदीदो, मतलब कि पेदीर मीन्स कुछ ऑर्डर करना, ठीक है, कुछ मांगना, उसका आएगा पेदीदो। रिस्पोंदेर मतलब किसी को रिस्पॉन्स करना, किसी को रिप्लाई करना, उसका आएगा रिस्पोंदीदो। बेबेर का आएगा बेबीदो। कायर मतलब गिरना, उसका आएगा काइदो, ठीक है। यहाँ तक ये तो हो गई रेगुलर फॉर्म्स, ठीक है, जिसका कि हमने बताया कि पैटर्न सेम होता है, ठीक है। ए आर का आएगा आदो, आई आर का आएगा ईदो और ई आर का भी आएगा ईदो, ठीक है, सिंपल है। ओके, अब ऐसी कुछ इरेगुलर फॉर्म्स हैं जिनके जब हम प्रेतेरितो परफेक्तो कंपोस्तो में बनाते हैं तो उनके थोड़ी सी फॉर्म चेंज हो जाती है, ठीक है, वो रेगुलर पैटर्न में नहीं रहती है। तो आब्रीर मीन्स ओपन करना, उसका आएगा आबियर्तो। देखिए अब यहाँ पे आई एक्स्ट्रा आया, ई आ गया, देन आर आ गया, ठीक है ना। आब्रीर का तो ये हमें थोड़े याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। बट डजेंट मैटर, जैसे कि हमने आगे से आगे वर्ड्स करने हैं, लेसन्स करने हैं, सेंटेंसेस करने हैं, तो हमें धीरे धीरे सब कुछ याद हो जाएगा, ठीक है। Abrir मीन्स ओपन करना, तो pretérito perfecto में आएगा abierto। Ver का आएगा visto, मतलब देखना। Poner का आएगा puesto, ठीक है, puesto मतलब कि कुछ पहनना, कुछ रखना, कुछ डालना, ठीक है। Escribir, escribir का आएगा escrito, ठीक है। Escribir मीन्स राइट करना, कुछ लिखना, उसका आएगा escrito। Decir का आएगा dicho, ठीक है, काफ़ी अलग है। Decir मीन्स कुछ कहना, तो उसका आएगा dicho। Romper कुछ तोड़ना, romper का आएगा roto, ठीक है। Decir, decir कुछ कहना, ओ सॉरी ये रिपीट हो गया, I am sorry. Dicho again. Hacer means do, to do, ठीक है, करना, तो उसका आएगा hecho, ठीक है। अब इसे अप्लाई कैसे करना है, तो लेट्स सी। हर हर फॉर्म के आगे, ठीक है, कोई भी हम एक वर्ड उठाएंगे, कोई भी एक वर्ब उठाते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं कह रही हूँ कि मैंने अभी अभी एक मूवी देखी, I have just watched, ठीक है, I have just I have finished a movie, ठीक है, मैं मूवी देख के हटी हूँ, मैंने एक मूवी ख़त्म की है, ठीक है। कुछ भी किसी भी तरीके से बोल सकते हैं, बट फॉर्म क्या लग रही है, यही कि मैंने बस ख़त्म कर दी है, ठीक है, ना तो वो कंटिन्यू हो रही है, ना मैं उसे रूटीन में देखती हूँ, ठीक है, ना मैंने उसे पास्ट में देखा है, प्रेजेंट में मैं अभी अभी ये काम ख़त्म करके हटी हूँ, ठीक है। और ये एक टाइम के लिए काउंट होगा, ठीक है ना। एक टाइम के लिए मैं क्यों कह रही हूँ वो भी मैं बताती हूँ, क्योंकि कुछ काम हम रूटीन में करते हैं, जैसे कि मैं रूटीन में हर रोज़ इतने बजे ऑफिस जाता हूँ, या फिर मैं रूटीन में हर रोज़ इतने बजे खाना खाती हूँ, ठीक है। तो ये रूटीन में काउंट नहीं होगा, ये वन टाइम वर्ब है, ठीक है, जो हम अभी के लिए एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये काम हमने अभी अभी फिनिश किया है, ठीक है। तो मैं ऐसे ही रैंडम सी एक लाइन आपको बोली है कि मैंने अभी अभी I have finished a movie, ठीक है, मैंने अभी अभी एक मूवी फिनिश की है, ख़त्म की है। तो इसी तरह से अगर हम cerrar वर्ब उठाएं, ठीक है, he cerrado, ठीक है, he cerrado mi casa for example, मैंने अपना घर बंद कर दिया है, he cerrado मतलब कि अभी अभी मैं अपना घर बंद करके हटी हूँ, ठीक है। तो he cerrado, has cerrado la tienda, आ, क्या आपने शॉप बंद कर दी है, ठीक है, तो has cerrado मतलब ये वर्ड्स, ये जो he, has, ha, hemos, habéis, han है, ये पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज होंगे, ठीक है। अब यहाँ तक तो हमें याद हो ही गया है कि ये yo, tú, Él, ella, nosotros, vosotros, ellos और ellas के लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो अभी तक हमें याद हो जाना चाहिए। तो ये वर्ड्स चेंज होंगे, cerrado, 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 सब में सेम लगेगा, ठीक है, हर पर्सन में। इसी तरह से अगर हम एक रोतो वर्ब उठाएंगे तो पर्सन के अकॉर्डिंग जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, एमोस रोतो, मतलब कि हम सब ने मिलके ये कांच तोड़ दिया, ठीक है, तो एमोस रोतो आएगा, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि नहीं हम सब ने मिलके नहीं, तुमने अकेले ने तोड़ा है, तो आस रोतो आएगा। मतलब वर्ब जो है वो एक बार में याद करनी है और सबके लिए सेम रहेगी इस टेंस में, ठीक है। और बस चेंज होगा तो ए आस आ, एमोस, आबेस, आन, ठीक है। वर्ब एक बार याद करनी है, जैसे कि आकाबादो, ठीक है, ए आकाबादो मिस देबेरेस, मैं अपने देबेरेस, मैं अपने होमवर्क ख़त्म कर चुकी हूँ, ठीक है। तो एक मैंने ऐसे ही एग्जाम्पल लिया, एक रेगुलर का एक इरेगुलर का, ठीक है, ताकि हमें कन्फ्यूजन ना हो। तो चेंज क्या होना है, ए आस आ, एमोस, आबेस, आन, ठीक है। ओके, अब मैं कुछ लेके आई हूँ फ्रासेस, ठीक है, अलग अलग वर्ब्स के हैं, अलग अलग पर्सन्स के हैं, ठीक है। तो चेंज अगेन क्या हो रहा है, ए येनादो लास बोतेयास, मतलब येनार मीन्स भरना, ठीक है। तो येनादो मतलब कि मैंने भरी, लास बोतेयास बॉटल्स, मैंने भर दिए हैं बॉटल्स, ठीक है, मतलब जस्ट फिनिश, मैं बॉटल्स भर चुकी हूँ या मैंने बॉटल्स भर दी हैं, ठीक है। तो प्रेजेंट में मैं ये काम जस्ट फिनिश, अभी अभी करके हटी हूँ, ठीक है। और ए आ गया तो यो लगाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं हर चीज़ के सामने यो लगाऊं, क्योंकि वर्ब ऑलरेडी बता रही है कि मैं यो के बारे में, आई के बारे में, मतलब मेरे बारे में बात कर रही हूँ। <clears throat> Has puesto las servilletas en la mesa, वो कह रहा है कि has puesto मतलब क्या आपने रखे, क्या आपने वहाँ पे डाले, servilletas मीन्स टिश्यू पेपर्स, ठीक है, en la mesa on the table, ठीक है। तो क्या आपने टिश्यू पेपर टेबल पे रखे हैं, ठीक है। आ इनवितादो अल ख्वान, मतलब वो बता रही है कि उसने ख्वान को इनवाइट किया है, ठीक है, यहाँ मतलब करके हटी है या किया है, ठीक है। किया है मतलब एक ही बात होगी ना कि करके हटी है या किया है, उसने ख्वान को इनवाइट किया है, ठीक है। जस्ट फिनिश, अभी अभी वो प्रेजेंट में चल रहा है, ठीक है, ना तो वो पार्टी ख़त्म हुई है ना उसका इनविटेशन है जो बहुत पुराना हो गया, ठीक है, पास्ट में नहीं चला गया। प्रेजेंट की चीज़ों की बात करें तो हाँ जस्ट फिनिश। Hemos acabado el trabajo, मतलब हमने काम ख़त्म कर लिया है, ठीक है, ये भी जस्ट फिनिश हो गया। Habéis llegado muy tarde, मतलब आप बहुत लेट पहुँचे हो। Llegar मीन्स पहुँचना, कहीं रीच करना, ठीक है ना।
तो habéis llegado मतलब आ, तुम लोग, ठीक है, तुम सब बहुत लेट पहुँचे हो, बट क्योंकि वो पहुँच चुके हैं, ठीक है ना, तो वो वो वहीं पे ख़त्म हो चुकी है, वो पहुँच नहीं रहे हैं, पहुँच चुके हैं, तो जस्ट फिनिश में आया। Han copiado en el examen, मतलब कि उन्होंने एग्ज़ाम में कॉपी की है, बट क्योंकि वो कर चुके हैं कॉपी, ठीक है, उन्होंने एग्ज़ाम ख़त्म कर लिया है, तो जस्ट फिनिश में आया, ठीक है, आन कोपियादो। ओके, इसके अलावा <clears throat> एक होता है कि हमने अभी ये काम जस्ट फिनिश किया है, ठीक है, एक होता है कि बहुत टाइम से ये काम पेंडिंग था और हमने लाइक like, मैंने दस साल से या फिर मैंने पाँच साल से वो गाड़ी अपने पास रखी हुई थी और अभी मैंने एक महीना पहले ही बेची है, तो हाँ वो भी जस्ट फिनिश में आएगा। क्यों? क्योंकि उसका जो टाइम पीरियड था मेरे साथ वो बहुत लॉन्ग था, ठीक है। तो एक महीना पहले अगर मैंने अपनी दस साल पुरानी कार बेची है तो वो पास्ट नहीं हो जाएगा, ठीक है। मेरे लिए अभी ये बात नई है, न्यू है ये मेरे लिए बात, तो ये भी जस्ट फिनिश में ही आएगा क्योंकि एक तरह से ये प्रेजेंट की टेंस में चल रहा है, ठीक है ना। बहुत पुरानी कार जो बहुत टाइम से मेरे पास थी वो अभी अभी मैंने बेची है, तो मेरे लिए ये बात न्यू है, ठीक है। इस तरह से कि मैं बेच के हटी हूँ एक महीना पहले। He vendido mi coche, ठीक है, मतलब कि मैंने बेच दी है अपनी कार, ठीक है ना। तो हम थोड़ा सा देखेंगे कि टाइम पीरियड कैसा चल रहा है, मतलब ये क्या चीज़ इतनी पुरानी हो गई है कि हम इसे पास्ट में गिनेंगे या हम इसे प्रेजेंट में ही गिनेंगे, क्योंकि उसका टाइम पीरियड हमारे साथ बहुत लॉन्ग था, ठीक है ना। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि एक मिनट पहले ही ये काम होगा तो ही जस्ट फिनिश में आएगा, ठीक है। जैसे मैंने अभी अभी आपको समझाया कि कार का जो टाइम था वो दस साल पुराना था, तो अभी अभी मेरे लिए ये बात नहीं है कि मैंने एक महीने पहले बेची है, ये बात मेरे लिए अभी न्यू है, ठीक है ना। तो वो भी जस्ट फिनिश में ही आएगा। ऑल राइट, तो यहीं तक मेरा चैप्टर था। I hope आपको ये जो ये वर्ब है वो अच्छी तरह से समझ आ गई हो। इसके बाद जो आएगी वो आएगी प्रेजेंट कंटिन्यू वाली वर्ब, ठीक है, बहुत सिंपल है। और उसके बाद मैं पहले एक तीनों प्रेजेंट की जो वर्ब्स हैं उसका कम्बिनेशन करके और उसका कंपैरिजन करूँगी आपके सामने, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे, ठीक है ना। और उसके बाद मैं पास्ट टेंस लेके आऊँगी। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो भी पसंद आया होगा। इसी तरह मेरे चैनल को लाइक करते रहिए, मेरे इसको लाइक करते रहिए, फॉलो करते रहिए और प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए और कमेंट ज़रूर किया कीजिए कोई भी डाउट हो। ओके, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। Hasta luego.